जय मां भारती। मित्रों, मध्यकालीन भारतीय इतिहास में अब तक हम सिंधु के शेर, राजा दाहिर और अरबी आक्रमणकारियों को अरब तक खदेड़ कर केसरिया फैलाने वाले बप्पा रावल से मिल चुके हैं। इतिहास पढ़कर यदि उससे कुछ सीखा ना जाए तो इतिहास का होना और इतिहास को पढ़ना दोनों ही व्यर्थ है। पैगंबर मोहम्मद साहब के करीबियों और रिश्तेदारों को राजा दाहिर ने शरण दी और उन्होंने ही छल से धोखे से राजा दाहिर पर आक्रमण किया। बप्पा रावल को इन हिंसक लुटेरों को सबक सिखाने के लिए इनसे भी ज्यादा क्रूर और हिंसक होना पड़ा। शत्रु को सिर्फ शत्रु ही समझना चाहिए, उन पर दया भाव दिखाना आत्मघाती साबित होता है। हम आज आपको एक ऐसे ही शूरवीर शूरवीर सम्राट से मिलवाएंगे जिसने शत्रु पर दया दिखाकर खुद के प्राण तो गंवाए ही और साथ में इन मुस्लिम आक्रमणकारियों के भारत में घुसने का रास्ता भी साफ कर दिया। उनका नाम है prithvirajchohan। बहुत उलझा हुआ सा इतिहास है prithvirajchohan का। इतिहासकारों ने इसे अपने अपने ढंग से लिखा है। जितना मैं इसे सुलझा सका हूं उसको एक कहानी के माध्यम से मैं आपको बता रहा हूं। prithvirajchohan अजमेरू यानी कि अजमेर के राजा सोमेश्वर चौहान के पुत्र थे। इनकी माता का नाम कर्पूरी देवी था, जो कि उस समय के प्रतापी शासक दिल्ली के अनंगपाल की पुत्री थी। इनका जन्म ग्यारह सौ छाछठ ईस्वी में हुआ था। बालकाल से ही ये बहुत ही वीर, बहादुर और निडर थे और अल्पायु में ही ये शस्त्र विद्या में काफी निपुण हो चुके थे। तलवार और भाला इनके प्रिय हथियार थे और तीरंदाजी में भी उस दौर में इनका मुकाबला करने वाला कोई नहीं था। शब्द भेदी बाण चलाने में वे पारंगत थे। वास्तव में ये एक चमत्कारिक विद्या थी। इनके नाना अनंगपाल prithvirajchohan की वीरता और रणकौशल से बहुत प्रभावित थे। उनका कोई उत्तराधिकारी नहीं था। अंततः उन्होंने prithvirajchohan को दिल्ली का सिंहासन सौंप दिया। यहाँ इतिहासकारों में फिर से मतभेद है। उनका मानना है कि अनंगपाल के दो पुत्रियां थी। एक का विवाह सोमेश्वर सिंह चौहान से हुआ जिनसे कि prithviraj का जन्म हुआ, और दूसरे का विवाह कन्नौज के राजा विजयपाल से हुआ जिनसे कि जयचंद का जन्म हुआ। अनंगपाल दोनों के ही नाना हुए। दिल्ली का शासन prithviraj को सौंपने के बाद जयचंद बहुत असंतुष्ट हुए, क्रोधित हुए तथा prithviraj से मन ही मन ईर्ष्या भी रखने लगे।
ग्यारह में पृथ्वीराज ने दिल्ली का सिंहासन संभाला और छोटी सी उम्र में ही उन्होंने साम्राज्य विस्तार के लिए पड़ोसी राज्यों को जीतना शुरू कर दिया। शीघ्र ही उनके शौर्य और बहादुरी के चर्चे होने लगे। कुछ राज्य स्वयं ही उनके मित्र बने और कुछ राज उनके शत्रु भी बने। इनमें कन्नौज का राजा जयचंद भी था। इनके बालकाल की एक कथा प्रचलित है कि निहत्थे एक बार वह सिंह से भिड़ गए और अपने बाहुबल से सिंह का जबड़ा फाड़ दिया। prithviraj चौहान जब दिल्ली में थे तब 1178 ईस्वी में गुजरात के चालुक्य राजा भीमदेव द्वितीय ने अजमेर पर हमला किया और इस हमले में पृथ्वीराज के पिता सोमेश्वर सिंह वीरगति को प्राप्त हुए। खबर मिलते ही prithviraj चौहान ने अजमेर कूच किया और भीमदेव द्वितीय पर आक्रमण करके उनको बुरी तरीके से परास्त कर अपने पिता का बदला लिया। भीमदेव द्वितीय ने बाद में संधि कर ली। तेरह वर्ष की अवस्था में उनको अजमेर का भी शासन संभालना पड़ा। इन्होंने अपने शासनकाल में दिल्ली के पास पिथौरागढ़ किले का निर्माण भी करवाया। उधर सुदूर गजनी में 1173 ईस्वी में मोहम्मद गौरी गजनी का शासक बना। भारत सोने की चिड़िया थी। भारत को लूटने के उद्देश्य से उन्होंने सीमावर्ती क्षेत्र मालवा पर आक्रमण किया और लूटपाट करके वापस चला गया। इसके बाद 1175 में उसने मुल्तान को जीता और वहां भी काफी लूटपाट की। इसके बाद 1178 ईस्वी में उसने फिर लूटपाट के उद्देश्य से गुजरात पर आक्रमण किया, परंतु भीमदेव द्वितीय की सेना के आगे उसे पराजय का सामना करना पड़ा। इसके पश्चात ही prithviraj चौहान ने भीमदेव द्वितीय को परास्त करके अपने पिता का बदला लिया था। इसी दौर में इनके एक चचेरे भाई नागार्जुन ने विद्रोह किया, जिसको कि इन्होंने बहुत ही सूझबूझ, बहुत पराक्रम से दबाया। 1182 में prithviraj चौहान ने महोबा के राजा चंदेल, महोबा के चंदेल राजा परमार द्वितीय को भी पराजित किया, जिनकी की सेना में आल्हा उदल जैसे वीर थे। इनके ऊपर मैं आगे चलकर एक अलग से एपिसोड बनाऊंगा। prithviraj चौहान के एक बचपन के मित्र भी थे चंद्र बरदाई, जो कि इनके मित्र के साथ साथ इनके दरबार में कवि भी थे। उन्होंने अपनी रचना पृथ्वीराज रासो में prithviraj चौहान की विजयों का विस्तृत रूप से वर्णन किया है, परंतु कुछ इतिहासकार इसके कुछ हिस्से को काल्पनिक भी बताते हैं। इसी बीच कन्नौज के राजा जयचंद ने अपनी पुत्री संयोगिता का स्वयंवर आयोजित किया। वे prithviraj चौहान से दुश्मनी रखते थे। समस्त राजाओं को निमंत्रण देकर उन्होंने prithviraj चौहान को निमंत्रण नहीं दिया और prithviraj चौहान का बुत बनवाकर उन्होंने द्वारपाल के स्थान पर रखवा दिया। संयोगिता, जो कि prithviraj चौहान से प्रेम करती थी, उसने एक पत्र के माध्यम से prithviraj को सूचना दी और prithviraj चौहान जयचंद की भरी सभा में आकर संयोगिता को उठाकर ले गए और बाद में गंधर्व विवाह कर लिया। यहीं से जयचंद्र और prithviraj की शत्रुता और बढ़ गई। क्रोध की ज्वाला में धधकते हुए आगे चलकर जयचंद ने एक ऐसा कदम उठा लिया जिसका खामियाजा संपूर्ण भारत आज भी भुगत रहा है। फिर ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गोरी ने उस दौर के सबसे शक्तिशाली शासक यानी कि prithviraj चौहान से टकराने के लिए भारत पर आक्रमण किया। बढ़ते बढ़ते वह तबर हिंद, जो कि आज का भटिंडा कहा जाता है, तबर हिंद तक पहुंचा और तराइन के मैदान में दोनों सेनाओं का आमना सामना हुआ। जहां गोरी के पास तुर्की लुटेरों की एक बड़ी फौज थी, वहीं prithviraj की सेना में देश प्रेम से ओतप्रोत तीन लाख क्षत्रिय शूरवीर थे। इस सेना में तीन हजार विशालकाय हाथी और तीरंदाज में पारंगत घुड़सवार भी थे। साथ ही मेवाड़ी राजपूतों की सेना prithviraj की मदद के लिए साथ खड़ी थी। गोरी की सेना ने इतने विशालकाय हाथी नहीं देखे थे। हाथी पर बैठे सैनिक भाला फेंकने और तीरंदाजी में निपुण थे। हाथी की सूंड में भी तलवारें बंधी हुई थी। शत्रु सैनिक को सूंड में लपेटकर हवा में उछाल देने में वे पारंगत थे। समर सिंह और चामुंड राय जैसे पराक्रमी योद्धा जो कि रण कौशल में निपुण थे, वे prithviraj की सेना का संचालन कर रहे थे। गोरी की लुटेरी सेना के शवों से तराइन का युद्ध क्षेत्र पट चुका था। गर्जना करते हाथू शत्रु सैनिकों को हवा में उछालकर पैरों तले रौंद देते थे। रण क्षेत्र रक्त से लाल हो उठा था। मोहम्मद गोरी बुरी तरह परास्त हुआ। घायल मोहम्मद गोरी ने prithviraj चौहान से क्षमा मांगी। prithviraj चौहान ने क्षमा करके उसे छोड़ दिया। prithviraj रासों में चंद्रबरदाई लिखते हैं कि prithviraj चौहान ने मोहम्मद गोरी को सोलह बार परास्त करके क्षमादान दिया। उधर प्रतिशोध की आग में जलता हुआ जयचंद शत्रुता की पराकाष्ठा पार कर चुका था, जिस कन्नौज को चक्रवर्ती सम्राट हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी बनाकर भारतीय इतिहास में अमर कर दिया, उसी कन्नौज की राजगद्दी पर बैठकर कन्नौज के ही राजा ने कन्नौज को ऐसा कलंकित किया कि आज तक भारतवर्ष में अपने पुत्र का नाम जयचंद रखने से लोग कतराते हैं। जयचंद ने मोहम्मद गोरी के पास दूत भेजकर संदेश भेजा कि वह फिर से prithvirajchohan पर आक्रमण करें और साथ ही ये आश्वासन भी दिया कि सैन्य मदद पूरी तरीके से वे मोहम्मद गोरी की करेंगे। मोहम्मद गोरी प्रतिशोध की आग में जल रहा था। जयचंद का निमंत्रण उसने स्वीकार किया और ग्यारह सौ बानवे में फिर से prithvirajchohan पर उसने आक्रमण कर दिया। तराइन के मैदान में दोनों सेनाएँ फिर से आमने सामने हुई। इस युद्ध में prithvirajchohan का प्रमुख सेनापति समर सिंह उपलब्ध नहीं था। सेना के संचालन का पूरा जिम्मा चामुंडा राय के ऊपर था। prithvirajchohan ने पड़ोसी राजाओं से मदद भी मांगी, परंतु संयोगिता प्रकरण से अप्रसन्न होने के कारण किसी भी राजा ने prithvirajchohan की मोहम्मद गोरी के खिलाफ मदद नहीं की। सिर्फ मेवाड़ी रणबांकरे आखिरी सांस तक prithvirajchohan के साथ खड़े रहे। जयचंद की क्षत्रिय सेना गोरी की सेना के साथ मिलकर क्षत्रियों से ही संघर्ष कर रही थी। पराक्रमी prithviraj के भीषण प्रहार से गोरी की सेना में आतंक फैल गया। उसकी आधी से ज्यादा सेना मारी जा चुकी थी। गोरी की हार सुनिश्चित हो चुकी थी। इससे पहले कि prithvirajchohan की तलवार गोरी के सीने के पार हो जाती, युद्ध विराम का बिगुल बज गया। अगले दिन मिलने की बात कहकर prithvirajchohan ने तलवार म्यान में रखी और विजयी मुद्रा में अपनी सेना के साथ अपने खेमे में लौट गया। प्राण बचने के बाद धूर्त गोरी ने अपनी सेना से कहा कि युद्ध विराम चौहान ने किया है, मैंने नहीं किया। रात के अंधेरे में उसने जयचंद की सेना की मदद से छल से prithvirajchohan के खेमे पर आक्रमण कर दिया। विजय के जश्न में डूबी सेना जब तक संभलती तब तक काफी देर हो चुकी थी। भीषण रक्तपात के बाद prithvirajchohan की विजय पराजय में बदल गई और prithvirajchohan को बंदी बना लिया गया। मोहम्मद गोरी prithvirajchohan को बंदी बनाकर गजनी ले गया। साथ में उसका मित्र चंद्रबरदाई भी था।
आंखें नीची ना करने के आरोप में मोहम्मद गौरी ने गर्म सलाखों से prithvirajchohan की दोनों आंखें फोड़ दी। अपने मित्र की इस दुर्दशा से चंद्रबरदाई व्यथित हो गया और उसने prithvirajchohan के साथ मिलकर मोहम्मद गोरी को मारने की एक योजना बनाई। योजना के तहत prithvirajchohan की तीरंदाजी की कला को देखने के लिए एक आयोजन किया गया। गोरी ने उपहास उड़ाते हुए कहा था, वह अंधा क्या तीर चलाएगा। आयोजन शुरू हुआ। prithviraj ने प्रत्यंचा पर तीर चढ़ा लिया था। चंद्रबरदाई ने निशाना साधने के लिए एक दोहा पढ़ा। चार बांस चौबीस गज, अंगुल अष्ट प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है, मत चूके चौहान। निशाना सध चुका था। मोहम्मद गोरी ने कहा, prithviraj बाण चलाओ, और बाण चल चुका था। मोहम्मद गोरी अपने सिंहासन पर गिर चुका था। prithvirajchohan का छोड़ा गया तीर मोहम्मद गोरी के सीने की अनंत गहराइयों में समा चुका था। गोरी मर चुका था। चंद्रबरदाई ने स्थिति की नाजुकता को समझा और अपने कपड़े में छुपा एक खंजर निकालकर prithvirajchohan के सीने में घोंपा और एक खंजर अपने सीने में घोंप कर मृत्यु का वर्ण करना बेहतर समझा, जिससे कि कम से कम इन तुर्कों के हाथों और अपमानित न होना पड़े। उधर महल में संयोगिता को खबर मिली prithviraj की वीरगति की। उसने भी अन्य रानियों के साथ जौहर कर लिया। एक महान सम्राट की एक महान गौरव गाथा का इस तरीके से अंत हुआ। तो दोस्तों, ये था prithvirajchohan का इतिहास। क्षमा करने की भूल, शत्रु पर दया दिखाने का परिणाम सामने आया। अब अगले रविवार को मैं आपकी मुलाकात जय मां भारती के इतिहास में किसी प्रतापी शासक, सम्राट या राजा से नहीं करवाऊंगा। भारतवर्ष के दो महान योद्धाओं से करवाऊंगा, जो कि उत्तर भारत के लोकगीतों के नायक बन चुके हैं।
इन लोकगीतों को कहने वाले और सुनने वाले दोनों की भ्रकुटी चढ़ जाती है और त्योरियां तन जाती हैं। इन महान योद्धाओं का नाम है आल्हा और ऊदल। अगले रविवार को आपको मिलवाते हैं हम आल्हा ऊदल से। तब तक के लिए जय मां भारती।